तो बही अगर आप ऐसा प्रो काम करना जाते हैं अगर आपको लाप्टाप सर्च आउट कर रहे हो जो कि आपके लिए बैस्ट दिल हो जाए जिस पर आपने कोई भी हैवी सॉस्ट्वर यूज़ करना आप इसली नौनी कर सको तो बही यह वीडियो में श्पेशली आपके लि देते हैं तो अभी बात करते हैं अगर आपका पज़ड़े नाटी थांचे लेके वान लाग चांट थांच हो जाता है इस प्राइज में यार मैंने रखे हैं चार लैक्टव यह चारू लैक्टव पूरे लोडड़ होने वाले अगर आपने आपने प्रो काम करना जां फिर अगर आपने एज़ा क्रेटर काम करना है तो ज्यादा समय खराब नहीं करते हैं नंबर फो की बात करते हैं नंबर फो पर यार मैंने रखा है M.I.C. क्रेटर को अगर इस लैप्टव की बात करूँ तो यार नाम से पता चलता है कि आपको M.I.C. क्रेटर तो बैस्ट एफ प्रेटर के लिए प्लस इसके मॉडल्स बगारा बहुत देखनी को मिल जाथा आपको 16 GB RAM भी मिल जाएगी 8 GB RAM भी मिल जाएगा 4 GB Graphic Card भी मिल जाएगा पर यार मैंने दखा है Asus Rock Zappos G14 को अगर इस laptop की बात करूं तो 2020 में सबसे ज़्यादा बिखने वाला सबसे ज़्यादा पसंद किये जाने वाला ये laptop है इसके जो design होगे इसके color होगे प्लस इसकी back side में आपको LED lighting देखने को मिल जाती जो कि आप customize कर सकते हो अगर इस laptop की बात करूं इसमें आपको 8 GB RAM भी मिल जागी आपको 16 GB RAM भी मिल जागी उसके बाद graphic card की बात को आपको 4 GB graphic card भी मिल जागा सट्रिक्स को अगर इस laptop की बात करूं तो यार इसका stylish design तो मिली जाता हो इसके साथ साथ भी स्पैसिफिकेशन इसके पूरे मिल जाते हैं प्लस मैं आपको बता देना है जाता हूँ सभी के लिंक मैंने परवाइड के इंडिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखनी को मिल जाएंगे अगर मैं इस laptop की बात करूं तो यह 90,000 के बज़र में आपको laptop मिल जाएगा आपके लिए लैक्टाप भी प्रफेक्ट डील हो सकता है अभी बात करते है जो लैप्टाप है वह डूट डिप्ले स्पोड करता है जो कि इसका प्लस पंड देखनी को मिल जाता है इसके और भी स्पैसिफिकेशन बहुत आते हैं आपको डूल फैल मिल जाते हैं आपको cooling मिल जाते है display quality इसके भी बहुत तगड़ी है एंद अगर मैं बात कुरूँ है इसका प्राइस तो यहार दो लाग के बज़र तक भी चला जाता ठीक है यह start हो जाता है 80,000 के बज़र से start हो जाता है एंद इसका प्राइस दो लाग के बज़र मिल जाते हैं अगर आपका बज़िट 1,00000 से लेके अगर आपका बज़िट 1,00000 से लेके 1,00000 हो जाता है अभी हम इस प्राइज रेंज की बात करते हैं प्लस मैं आपको कहा देना जाता हूं भी मैं आपको deeply नहीं बता रहा है मेरी वीडियो को लेंग से जादा बड़ा हो जागा है उसका कोई फैदा नहीं है और कोई भी रीजन नहीं है अभी स्टार्ट करते हैं अगर आपको वीडियर 1,10,000 से लेके 1,40,000 हो जाता है इस प्राइज रेंज में यार मैंने पांच लैप्तॉप रखे हैं दो बताऊंग करते हैं कीमिंग लैपटाफ से सबसे बहुत करते हैं नंबर चुकी नंबर टू पर यार मैंने रखा इस सरपड़ेटर को अगर इस लेपटव की बात करूं बैस्ट आफ वीडियू एक्टिंग के लिए एंड वाई वाइस्ट फोव गीमिंग के लिए लावस चिम के लिए अगर आपने हाई सैटिंग पर गेमिंग करने हैं जा अगर आपने फोर के वीडियो एक्टिंग करने हैं आपके लिए बैस्ट दील हो सकता है इस सर्पेडियेटर मैंने लिंक पर वाइड कि आपको डिस्क्रिपिशन बॉक्स में देखनी को मिल जागा अगर इस बillä बी ग्राफिक कारड मिल जागा अगर आपको वीडियो एक्टिंग करनी है उसके साथ वीडियो एक्टिंग करना चाहत you के वीडियो एक्टिंग करना जाते हो बहुत तगड़ा आपके लिए होने वाला अगर इस लैप्टॉप की बात करूं इसकी भी डिस्पेय आपको 144 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिलेगा इसके बाद आपको इसमें राइजन का प्रसाइशा देखने को मिलेगा आपको र लैप्टॉप बता दिया अभी बात करते अगर आपको एक क्लासिक डिजांच चाहिए प्रीमियम डिजांच चाहिए एंड अगर आपको वाल लाग त्यांट हों से लेगे वाल लाग फॉरी थाउनले इस प्राइज में मैंने तीन लैप्टॉप रखें बात करते हैं लैप्टॉप के साथ ग्राफिक कार भी देखने को मिल जागा मतलब जितना पे करोगे उसके अकॉर्णिग आपको स्पैसिफिकेशन मिलते जाएंगे आप देख लेना अगर आपने इस लैप्टॉप के और जाना है आगे बात करते हैं नमबर टूपर यहार मैंने रखिया माक्रोट सर्फेस भुकट3 गॉक अगर इस लैपटॉप की बाद करूएं टू-इन-वन लैपटॉप आप ईसा टैब भी यूज कर सकते हो आप ऐसा लैपटॉप इसको यूज कर सकते हो बहुत लाइटवीड देखने को मिलते हैं आपको इक और फिरम भी मिल जागे अप जितना पर करोगे उसके इंक्रीज होते जाएंगे एक पर आप इसको चावड़ जुरूर करना आपको बहुत पसंद आने वाली है आगे बात करते हैं नंबर वान की नंबर वान पर यार मैंने रखिया है, HP Spectre x360 को अगर इस लैपट आप की बात करूँ यह लैपट आप स्टार्ट हो जाता है को विकुज इसका डिजान इसकी बिल्ट क्वाल्टी की क्वाल्टी बहुत तगड़ी है प्लस एच भी ब्रेंड है कि ट्रस्टेड ब्रेंड आपको मिल जाते हैं तो आप चैकोड कर ले ना अगर आपको ये लैप्टॉप पसंद आता है आप जा सकते हो एच पी स्पेक्टर ये स्पैसिफिकेशन इक कौर्डिंग भी आपको बहुत तगड़े मिल जाते हैं अगर आपको ये लाग से लेके दो लाक हो जाता है इस प्राइज रेंज में मैंने रखे हैं यार आठ लैप्टॉप ये वह बहुत तगड़े होने वाले हैं मैं जितने भी लैप्टॉप बताऊंका वह बहुत तगड़े होने वाले हैं तीन लैप्टॉप बताऊंका फाईख अगर को अजक्र ऐसा डेमीं करना या व्यूडा एक लेक्षरक mix लेटेकर बांच मैने तो स्टार्डं करते हैं सबसे पहले घैमिंग लैप्टॉप से बात करते है number 3 की razor blade 15 तो सबसे पहले बता दो इसके भी bare बहुत देखने को मिलते हैं आपको razor blade theories movie 12 15 ready razor blade 17 लेटार दीच देखने को मिल जागी आगे फिसके बहुत देखने को मिलते हThey leather bent 15 भी आपको साथ से आठ वीरने देखने को मिल जादे यह लग अलग जो स्पेसिट ईस्पल fram गी बेस्टे गिशन आपको ले चाहितो किसी में आपको फोर केड डिएकार मिल जएगा किसी में आपको arty x graphic card देखने को मिल जएगा किसी में आपको i5 मिल जएगा किसी मी आपको i7 देखने को मिल जगा तो आप देख लेना इनमें से जो भी specification आपको आपको सही लगते हैं ले सकते हो gaming design में आप इसका डिजाइन उन्वारा बहुत ज्यादा सही है बिल्ट क्वाल्टी बहुत अगरी है इसका ट्रैक पर भी बहुत ज्यादा सही है आगे बात करते हैं नमबर डू की नमबर टू पर यार मैंने रखा है आपको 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 आपके लिए तगड़ा होने वाला है अगर आपने गीमिंग करने हैं आप इसली नॉर्मली कर सकते हो भी आगे बात करते हैं नमबर वान की नमबर वान पर यार मैं ने रखा डेल एलियन वीर मुझे लैक्टॉप यह बहुत ज्यादा पसंद है इसकी लुक एंड जो एलियन का बैक सैड में लोगो आता है जो वह आर जीबी लाइटिंग के साथ देखने को मिलता यार उसकी लुक बहुत ज्यादा सी एंड इसके स्पैसिफिकेशन भी जाता बड़ी हो जाएं कि और कोई फैदा नहीं है तो अभी बात करते हैं अगर आपको ऐसा प्रो अकाम काम करना चायर कामकर पहों करना जाते हूं तो आपके लिए मैं लैप्टप बताने लगाएं पांच लैप्टप बताउंगा बहुत फग्र उने वालों यह जी早 बात अगर आपने HP Spectre X360 की और जाना आप जाए सकते हो प्लस आपको टॉच्च स्रीन देखने को मिलते हैं मैं आपको पहले बूलना मैं बूल गया था सोरी आपको बताना आगे बात करते हैं नंबर फो की नंबर फो पर यार मैंने दर किया अगर इस लैप्टॉप की बाद करूं यह बहुत ज्यादा तगड़ा इसके तीन मोडल देखने को मिलते हैं तो मैं बात करूं सैवंटी इंच की तो इसमें आपको अल्टर एचरी डिस्प्ले देखने को मिल जाए जो की सिक्टीं जीबी रैम के साथ आती है फूर टू सिक्स मुझे बहुत ज्यादा पसंद है ठीक है मैं बात करूं असूस जैन्बुक प्रो दू होगी अगर इस लैप्टॉप की बात करूं मुझे पसंद इसलिए बिकर इसके स्पैसिफिकेशन बहुत तगड़े हैं यार आपको 4K Ultra HD OLED डिस्प्ले देखने को मिल जाए जो की बहु कर सकते हो 64GB RAM तक जो की सच में एक प्लस पॉइंट आ जाता है जो लैप्टॉप है वो बहुत ज्यादा तग रहा है अगर आप इस लैप्टॉप की और जा सकते हैं आपके पैसिफ रसूल हो जाएंगे कोई भी आज तक का आपने कोई हैवी सॉफ्टर यूज करना आप प्रो आपने काम करना आपके लिए पॉफेक्ट डील हो जकती है बस मैं आपको इतना बोलना चाहता हूं भी अगर आपने इस लैप्टॉप की और जाना है तो आपने 16GB RAM की और मिनिमुम जाना ही जाना है उसके नीची आपने नहीं जाना विकास आपके पैसे खराब हो जा reck tj's के लिए शड़त पर के लिए आपके लिए दैफेक्ट टील हो जाते हो आप ले सकते हो 2021 में सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने सबसे जूद भी जाए कि मेरिधियो यहीं पर हो जाके खरतम अगर आपको मरी वीडिय intention हरी को लिए करताना क्मेंट करता है श्यक्रदा आध दोस्तों को बेदे नध दोस्तों के वीडियोस्तों को बेदे ना उनको भी गादना की चैनल को ज़ब्सक्राब विडियो को करते लाइक एंस्ताग्रां पिख लिए फो द लिंक आशे आट आठ्म डिस्क्रिप्शिन भॉक्स में देखने को मिल जागो तक च्या आओ को में वीडियो को साथ, थेंक्यू